जैन दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं CISF TRADESMEN की वैकेंसी के बारे में। तो आप सभी को पता है कि सीआईएसएफ की 914 जो पोस्ट थी TRADESMAN की, उन पर अभी फिजिकल चल रहे हैं, फिजिकल स्टार्ट हो चुके हैं तीन तारीख से। और हर एक अभ्यर्थी जानना चाहता है उसके फिजिकल के बारे में कि किस तरीके से करवाया जा रहा है, क्या हो रहा है। हालांकि इसके बारे में मैं एक वीडियो बना के आप सभी को बता चुका हूं और उसमें पूरी जो सेंटर से इंफॉर्मेशन कलेक्ट की थी आप सभी को मैंने प्रोवाइड कराई थी। और अभी एकदम बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन मैं आप सभी के लिए लेके आया हूं जो कि आपके लिए काफ़ी मददगार होगी आपके एग्जाम को पास करने के लिए। तो उससे पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि फटाफट से पहले वीडियो को देखने से पहले एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि कोई भी इन्फॉर्मेशन हो आप सभी तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो चलिए बात करते हैं टॉपिक के बारे में। तो यहाँ पे मैं आप सभी को बता दूं कि सीआईएसएफ के जो TRADESMAN के अभी आपके फिजिकल चल रहे हैं उसमें फेल होने की तादाद बहुत ज़्यादा है। जी हाँ, अगर मैं पास की बात करूं तो आप मान सकते हैं दो से तीन परसेंट कैंडिडेट पास हो रहे हैं। जी हाँ, आपको अभी मैं बता रहा हूँ सोनभद्र में एक सेंटर है, वहाँ से पूरी इन्फॉर्मेशन मिलने के बाद मैं आप सभी के साथ ये इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहा हूँ। और बता दूँ ढाई सौ अभ्यर्थियों को लगभग बुलवा, बुलाया गया था सेंटर पे, जिसमें से केवल लगभग एक सौ पाँच के लगभग अभ्यर्थी पहुंचे, एक सौ चार और एक सौ पाँच के अराउंड। आप मान सकते हैं कि हंड्रेड हम कह सकते हैं हंड्रेड अभ्यर्थी थे। अगर उसमें से मैं पास की बात करूं तो आज केवल तीन अभ्यर्थी पास हुए थे और कल की बात करूं तो कल केवल दो अभ्यर्थी पास हुए थे। जी हां, आप सुनकर शॉक्ड हो जाएंगे, लेकिन इतने कम ही अभ्यर्थी वास्तव में पास हो रहे हैं। हालांकि आज आपने और भी बहुत सारे चैनल पे वीडियो देखी होंगी, वहां पे आपको ये संख्या काफ़ी ज़्यादा बताई जा रही होगी, लेकिन वो एकदम फेक है और गलत है। इस चीज़ को आप खुद वहाँ पे जाके सेंटर पे जाके आपको कंफर्म हो जाएगा, या कोई भी अभ्यर्थी दे के आया हो, जितने वो लोग मेरी वीडियो देख रहे होंगे वो खुद कमेंट करके बता देंगे कि मैं आपको कितनी सही जानकारी यहाँ पे प्रोवाइड करा रहा हूँ। तो वास्तव में ही सेंटर पे, सभी सेंटर पर लगभग लगभग सेम हाल है। तो मान सकते हैं दस बारह पंद्रह से ज़्यादा किसी भी सेंटर पे पास नहीं हो रहे हैं। अब चलिए बात कर लेते हैं कि आखिर हो क्या रहा है, फेल क्यों हो रहे हैं। और यहाँ पे मैं आप सभी को ऐसी जानकारी देने वाला हूँ कि भाई अगर आप इस चीज़ को समझ जाओगे और आप सभी को पता चल जाएगा तो मे बी आप वहाँ पे पास हो सकते हो, बहुत मददगार होगा आपके लिए। तो वीडियो एक परसेंट भी इसके मत करिएगा, ये जानना आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगा कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें ताकि मैक्सिमम कैंडिडेट को इस चीज़ का बेनिफिट मिल पाए। तो अब देखिए, मैं आप सभी को बता दूं कि जैसा मैंने आप सभी को बताया था कि सबसे पहले आप जाएंगे तो वहाँ पे आपकी हाइट चेक की जाएगी और हाइट चेक करने के बाद आठ दस अभ्यर्थी जो होते हैं वो हाइट में निकल जाते हैं। उसके बाद बात आती है आपकी RNING की, फिर आपकी RNING करवाई जाती है जो कि सोलह सौ मीटर की है, आठ सौ मीटर जाना है और आठ सौ मीटर वापस आना है, जो कि आपको साढ़े छः मिनट में कंप्लीट करनी है। अगर मैं बात करूं पच्चीस से तीस अभ्यर्थी सौ में से लगभग यहाँ पे बाहर हो जा रहे हैं और ज़्यादा लगभग चालीस चालीस अभ्यर्थी यहाँ, यहाँ पे बाहर हो जा रहे हैं। उसके बाद जब आप वापस आएंगे तो आपकी दोबारा से हाइट और चेस्ट करवाई जाएगी, जिसमें भी आठ दस अभ्यर्थी फेल हो जा रहे हैं। उसके बाद बात आती है आपके डॉक्यूमेंट की।
तो आपके जितने और डॉक्यूमेंट हैं वो आपसे मांगे जाएंगे। जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म भर के भेजा था वो उनके पास होगा, उसी के अकॉर्डिंग वो आपके पूरे डॉक्यूमेंट्स चेक कर रहे हैं। डोमिसाइल वगैरह सारी चीज़ें होनी चाहिए। कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा प्रमाणित होना चाहिए। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा इशू नहीं है तो आपको वहाँ पे दिक्कत हो सकती है। और किसी भी कैंडिडेट का जो सर्टिफिकेट है वो तीन साल से ज़्यादा पुराना ना हो। सभी कैंडिडेट का अगर तीन साल के अंदर अगर बना हुआ है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप उसे लेके जा सकते हैं। अगर आपने ओल्ड लगाया था और न्यू बनवा लिया तो उसे भी अपने साथ लेके जाना, लेकिन दोनों सर्टिफिकेट को अपने साथ लेके जाना ताकि आपको कोई डॉक्यूमेंट में प्रॉब्लम ना हो। अब सभी का सबसे बड़ी जो क्वेरी है वो है TRADE TEST को लेके। हर एक अभ्यर्थी जानना चाहता है कि TRADE TEST में ऐसा क्या करवाया जा रहा है और क्या हो रहा है। जब आपका ये सारी चीज़ें हो जाएंगी, फिजिकल मेजरमेंट, फिजिकल और आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, तो उसके बाद करवाया जाएगा TRADE TEST. अब देखिए मैं आप सभी को बता देता हूँ, आज के अकॉर्डिंग टोटल TRADE TEST के लिए जो क्वालिफाई कैंडिडेट थे वो थे 38, यानी लगभग अगर मैं बात करूँ 100 में से 62 कैंडिडेट फेल हो गए इन सारी चीज़ों में, फिजिकल हाइट और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में। और फाइनली पहुंचे हैं TRADE TEST के लिए, जिसमें 38 कैंडिडेट पास हुए, जिसमें 4 या 5 लोगों का बैच बनाया गया और उन सभी लोगों का TRADE TEST करवाया गया। जब TRADE TEST किस तरीके से करवाया मैं आप सभी को बता देता हूँ कि 5 कैंडिडेट को एक बैच में बुलाया गया और उन्हें अंदर ले जाया गया। वहाँ पे उनसे बोला गया, उन्हें एक चमचे में आटा दिया गया, यानी लगभग थोड़ा सा आटा दिया गया और बोला गया कि आप इससे आटे को गूंथिए और उसके बाद आपको उससे एक रोटी बना बनानी है। चकला बेलन वगैरह आप सभी को दिया जाएगा और वहाँ पे आपको एक रोटी बनानी है। और मैं आप सभी को बता दूं, जो अभ्यर्थी एकदम बढ़िया तरीके से साफ सुथरी रोटी बना देगा उससे अगली अगला काम करवाया जाएगा। अब देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि इतना मैं आप सभी को बता दूं, अगर आपको खाना बनाना बिल्कुल नहीं आता, मैं ये कुक की बात कर रहा हूं, तो भाई आपके सामने यहाँ पे दिक्कत हो सकती है। तो वहाँ पे जब जिन लोगों ने उसमें से रोटी बना दी, मान के चलिए 3 लोगों ने इसी तरीके से सब जितने बैच थे सभी का करवाया और उसके बाद एक अगला काम दिया जिसमें आपसे पूछा गया कि आप क्या सब्जी बना सकते हैं, क्या नहीं बना सकते। अब देखिए मैं आप सभी को बता दूं, जितने वर्क वर्क कुक वाले अभ्यर्थी हैं उनके साथ क्या हो रहा है। अगर मान के चलिए आप गए और उन्हें लगा कि आप मीट वगैरह नहीं बना सकते तो आपसे वो ही बनवाया जाएगा। इस चीज़ को आप कंफर्म समझ लें। अब अगर आपने बताया कि मुझे आलू मटर और ये सारी चीज़ें बनानी आती है और आपने बोला कि मुझे मीट वगैरह बनानी नहीं आती तो आपसे वही बनवाया जाएगा। कंफर्म है, इस चीज़ को समझ लेना। एक अभ्यर्थी था उसे चिकन बनवाया था और दूसरा अभ्यर्थी था उससे समोसा और एक से जलेबी। तो ये सारी चीज़ें वहाँ पे बनवाई जा रही हैं। तो इस चीज़ का विशेष करके ध्यान रखें कि जो चीज़ आपको नहीं आती है उसका नाम जरूर ले दें कि ये भी चीज़ मेरे को बनानी आती है। और आप एकदम कॉन्फिडेंस होने चाहिए। कॉन्फिडेंट अगर नहीं होगा तो सामने वाले को लग, लगेगा कि शायद इसे बनाना नहीं आता है, तो आपसे वही चीज़ बनवाई जाएगी। तो अगर मैं बात करूं के रिलीजन के अकॉर्डिंग तो मैक्सिमम जो हिंदू हैं और जिन्हें बनाना नहीं आता है ऐसी कोई भी चीज़ नॉनवेज वगैरह, उन सभी से नॉनवेज बनवाया जा रहा है। तो इस चीज़ का विशेष करके ध्यान रखें। अड़तीस में से टोटल तीन कैंडिडेट को ही पास किया गया TRADE TEST में, यानी फाइनली अगर मैं बात करूं केवल दो से तीन परसेंट रिजल्ट रह रहा है हर एक सेंटर की, यही हालत है। तो सबसे बड़ी बात है, अगर आप खाना वगैरह बनाने में या जो भी आपने ट्रेड लिया है उसमें आप बैलेंस परफेक्ट हैं तभी आप वहाँ पे पास हो पाएंगे, अदरवाइज आपको दिक्कत हो सकती है। लेकिन सबसे अच्छी बात ये कि जो अभ्यर्थी पास कर जाएंगे TRADE TEST को, यानी इस फिजिकल वाली चीज़ को, उसके बाद उनके जो सिलेक्शन के चांसेस हैं वो बहुत ज़्यादा हो जाएंगे, क्योंकि वो बहुत करीब पहुंच जाएंगे सिलेक्शन के। क्योंकि आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं ढाई सौ में से सौ अभ्यर्थी पहुंचते हैं और उसमें से दो और तीन अभ्यर्थी पास होते हैं, तो कितने कम अभ्यर्थी पूरे ऑल इंडिया में बचेंगे। तो नौ सौ चौदह पोस्ट हैं, तो आराम से वो अगर थोड़ी मेहनत कर लें रिटन एग्जाम में तो बहुत आसानी से वो यहाँ पे नौकरी पा सकते हैं। तो देखिए, मैंने अपनी जो भी इंफॉर्मेशन थी जो मैं कलेक्ट कर पाया था आप सभी के साथ शेयर कर रहा हूँ और रेगुलर मैं आपको यहाँ पे अपडेट करता रहूँगा। उसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि कोई भी इंफॉर्मेशन हो आप सभी तक उसका नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप तुरंत उस चीज़ से अपडेट हो जाएं। अगर आपका भी आने वाले टाइम में फिजिकल है तो इस चीज़ को अच्छी तरह से समझ के जाएँ, एनालाइज करके जाएँ, यही सारी चीज़ें आपसे करवाई जाएंगी। और RNING का अगर मैं आपको टाइम बता दूं तो साढ़े छः मिनट में सोलह सौ मीटर की दौड़ आपकी करवाई जा रही है, जो कि केवल क्वालिफाइंग है, केवल आपको पास करना है, उसके कोई नंबर वगैरह आप सभी को नहीं दिए जाएंगे। तो उम्मीद करता हूं वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रही होगी और आपको इस वीडियो से काफ़ी हेल्प भी मिल सकती है। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, वीडियो को शेयर करें, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर दें। तो दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन के साथ। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत। जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं CISF TRADESMEN की वैकेंसी के बारे में। तो आप सभी को पता है कि सीआईएसएफ की नौ सौ चौदह जो पोस्ट थी TRADESMAN की, उन पर अभी फिजिकल चल रहे हैं, फिजिकल स्टार्ट हो चुके हैं तीन तारीख से। और हर एक अभ्यर्थी जानना चाहता है उसके फिजिकल के बारे में कि किस तरीके से करवाया जा रहा है, क्या हो रहा है। हालांकि इसके बारे में मैं एक वीडियो बना के आप सभी को बता चुका हूं और उसमें पूरी जो सेंटर से इंफॉर्मेशन कलेक्ट की थी आप सभी को मैंने प्रोवाइड कराई थी। और अभी एकदम बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन मैं आप सभी के लिए लेके आया हूं जो कि आपके लिए काफ़ी मददगार होगी आपके एग्जाम को पास करने के लिए। तो उससे पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि फटाफट से पहले वीडियो को देखने से पहले एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि कोई भी इन्फॉर्मेशन हो आप सभी तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो चलिए बात करते हैं टॉपिक के बारे में। तो यहाँ पे मैं आप सभी को बता दूं कि सीआईएसएफ के जो TRADESMAN के अभी आपके फिजिकल चल रहे हैं उसमें फेल होने की तादाद बहुत ज़्यादा है। जी हाँ, अगर मैं पास की बात करूँ तो आप मान सकते हैं दो से तीन परसेंट कैंडिडेट पास हो रहे हैं। जी हाँ, आपको अभी मैं बता रहा हूँ, सोनभद्र में एक सेंटर है, वहाँ से पूरी इन्फॉर्मेशन मिलने के बाद मैं आप सभी के साथ ये इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहा हूँ। और बता दूँ, ढाई सौ अभ्यर्थियों को लगभग बुलाया गया था सेंटर पे, जिसमें से केवल लगभग 105 के लगभग अभ्यर्थी पहुंचे, 104 और 105 के अराउंड। आप मान सकते हैं कि 100 हम कह सकते हैं 100 अभ्यर्थी थे। अगर उसमें से मैं पास की बात करूं तो आज केवल तीन अभ्यर्थी पास हुए थे और कल की बात करूं तो कल केवल दो अभ्यर्थी पास हुए थे। जी हां, आप सुनकर शॉक्ड हो जाएंगे, लेकिन इतने कम ही अभ्यर्थी वास्तव में पास हो रहे हैं। हालांकि आज आपने और भी बहुत सारे चैनल पे वीडियो देखी होंगी, वहां पे आपको ये संख्या काफ़ी ज़्यादा बताई जा रही होगी, लेकिन वो एकदम फेक है और गलत है। इस चीज़ को आप खुद वहाँ पे जाके सेंटर पे जाके आपको कंफर्म हो जाएगा, या कोई भी अभ्यर्थी दे के आया हो, जितने वो लोग मेरी वीडियो देख रहे होंगे।